दोस्तों आज के इस video me ham baat karne bale hain India post office MTS and postman recruitment 2022 के बारे में। इस video me ham baat karne bale hain age limit, syllabus, salary, exam pattern, total vacancy के बारे में। तो दोस्तों अगर आप इस जॉब से जुड़ी पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो video में एंड तक बने रहिएगा। इस वीडियो की सारी जानकारी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप वहां से भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। बात करते हैं India post office MTS and postman recruitment 2022 के बारे में। इस video me ham baat karne bale hain post man recruitment 2022 short detail के बारे में, वैकेंसी डिटेल के बारे में, circle and name of the post के बारे में, नेम ऑफ द पोस्ट के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, एज लिमिट के बारे में, application fees, selection process, salary, important date के बारे में। तो दोस्तों अगर आप इस जॉब से जुड़ी पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो video में तक बने रहते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं शॉर्ट डिटेल की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन नेम की बात करें, indian post office की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। नेम ऑफ द पोस्ट की बात करें, postman, mail guard, multitasking staff यानी कि एमटीएस के लिए वैकेंसी निकाली गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों अंठानवे हज़ार तिरासी वैकेंसी निकाली गई, यानी कि बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकाली गई है। आपका इस बार सिलेक्शन हो सकता है दोस्तों, तो इस भर्ती के लिए आप आवेदन जरूर करिएगा। एप्लीकेशन मोड की बात करें तो ऑनलाइन तरीके से आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। जॉब लोकेशन दोस्तों आप भारत के किसी भी राज्य से हैं, इस भर्ती के लिए आप आवेदन कर पाएंगे। एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों टेंथ पास, ट्वेल्थ पास दी गई है। एज लिमिट की बात करें, मिनिमम एज 18 वर्ष से आप 32 वर्ष के हैं तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। एज रिलैक्सेशन यानी कि एस सी एस टी के लिए 5 वर्ष की छूट दी गई है दोस्तों। ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 वर्ष की छूट दी गई है। सैलरी की बात करें दोस्तों 15,000 से लेकर 20,000 पर मंथ होने वाली है। सिलेक्शन मोड दोस्तों एग्जाम के तौर पर होने वाला है। एप्लीकेशन फीस दोस्तों हम बात कर लेते हैं S T S C P W की बिल्कुल फ्री होने वाली है। स्टार्टिंग डेट की बात करें तो दोस्तों आपके आवेदन शुरू होने वाले हैं। वैकेंसी डिटेल दोस्तों आपने देख चुका है कि post man के लिए उनसठ हज़ार निन्यानवे पोस्ट दी गई है। मेल गार्ड के लिए दोस्तों 1445 पोस्ट दी गई है। मल्टीटास्किंग के लिए दोस्तों सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पोस्ट दी गई है। Name of the circle and name of the post की बात करें तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है, और वीडियो को पॉज करके भी आप सारी जानकारी ले सकते हैं। वीडियो की सारी जानकारी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप वहां से भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं name of the post mail guard के एपी सर्कल एक सौ आठ पोस्ट दी गई है। असम में दोस्तों 73 पोस्ट, बिहार सर्कल के लिए 95 पोस्ट, दिल्ली सर्कल के लिए 20 पोस्ट दी गई है। दोस्तों वीडियो को पॉज करके भी आप सारी जानकारी ले सकते हैं। Name of the post MTS के लिए भी दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी दी गई है, अब वीडियो को पॉज करके सारी जानकारी ले सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों अगर आप टेंथ ट्वेल्थ पास हैं तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। एज लिमिट दोस्तों आपको बता दिया गया है 18 से 32 वर्ष के आयु कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। एप्लीकेशन फीस दोस्तों जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 100 रुपये लगने वाली है। S C S T P H candidate के लिए दोस्तों फीस बिल्कुल फ्री होने वाली है।
सैलरी दोस्तों आपको बता दी गई है <clears throat> पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार पर मंथ होने वाली है। दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपके काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि जॉब से जुड़ी नई नई अपडेट आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।